कि नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है के यूट्व चैनल पर आज जो टॉपिक चर्चा करेंगे बहुत ही महत्पुन टॉपिक है दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखें और ज़रू सेयर करें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करेंगे तो इस वीडियो को आप पूरा देखें और ज्यादे से ज्यादा सेयर करने का परियास करें सबसे पहले हम संटेंस हाव तू फॉर्म एस संटेंस ऑड्यियोगा कैंसे करता है उस सब्सक्राइब करेंगे हव तon met het how to create a sentence, we will be able to understand how to put words together to get a meaningful sentence, we will understand, we will understand the order of the words to get a meaningful sentence and we will understand that what is syntax and what is subject and what is verb and what is agreement and what is concord. First of all, I will be able to tell you that there are two parts, first of all, two things I have written here, how to form a sentence and we will understand what will be the order of words. Second point, we will be understanding what will be, what will be the order of the words, orders to get a meaningful, meaningful sentences. Here, I am here to make use of your Debt. To do with the syntax Now what is verb and Butler what already étaient subjects. To do with the linear Wave Arambulmat agreement means it is arguments whether you will impact the compare it directly to the jurisprtal on the subject. Dome gives it सुब्जेक्ट भरइड़िमेंट जहां पर हमने सिंटएक्स लिए दोस्तों तो निए समझेंगे सिंटेक्स में हाववड फ्रूएज आकर कैसे बना जाता है उसके बारे में हम पढ़ते हैंży और पडुई GB Star of the Wars कि वार्डि य生 जो को प्राक्त करने के लिए जो है वार्ट क्या और किस ओर में हम दो रखेंगे जिसके कारब हम संटेंस क्रिएट कर पाएंगे पूरा पूरा संटेंस कैसे क्रिएट करें और उससे पहले मैं आपको बता पहला है की कि पहला है कि पहला है कि पहला है कि एग्रिमेंट agree agree meant of words क्या सब्दो का element हुआ है की नहीं हुआ है सब्दो का मेल है या नहीं है यह हम समझने का पर्यास करेंगे पहला syntax में, दूसरा है वो order की गात करेंगे पहला point है agreement of the words औ दूसरा point है order of the words order of the words यह दो प्वाइंट है, उसी संटेशी के रही हैं, यह होता है, बहुता है, पहने सब्जेक्ट होता है उसके बाद भर्ब होता है, और उसके बाद क्या होता है और यहां पर सब्जेक्ट आप देख लिए सब्जेक्ट अगर यहां पर मैंने बोला ही इस कि यहां पर यह संटेंस नहीं लिए इस पर देखेगा दोस्तु बहुत इंपर नहीं का सब्जेक्स में क्या चीज़ों को जाना जलूए है सब्जेक्स और और यहां पर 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 रहा है वह एपल पर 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 रहा है जो खाने का यह पर यह करा मां कापल काम कर रहा है एकपल पर तो यह कोगा यह सारे के सारे जो बाद कियें वहां के अग्री मेंट क्या है तो मिस्ट आप देख रहे हैं और यहाँ मतलब यह सब्जेक्स है क्या और दूसरा अब्जेक्ट है यह आपका क्या है इस तरह से इसको जो कहते हैं सिंटेक्स में हम सब्सक्राइब क्योंकि यह सब्सक्राइब कर देखना है यह गलत हो जाएगा क्योंकि यहां पर मेल नहीं खा रहा है सब्सक्राइब क्योंकि यह सब्सक्राइब कर रहे हैं यहां पर हम डालेंगे तो उतना वहता नहीं होगा यही कहता है कि सब्सक्राइब कर देखने का प्रयास करते हैं पहले सब्सक्राइब कर सकते हैं कि इतना भी संटेंस होते हैं पहले सब्सक्राइब कर देखें कि यहां पर ही सब्सक्राइब कर दूसरा अब्सक्राइब कर दो दोस्तों कैसा लग रहा है वेडियो आप कमेंट नहीं करते हैं कमेंट करें अपने दिमार में इस बात को ठूस डालिए कि और सिंटेक्स में अग्रिमेंट अब द वोड्स शंट्राइब को आगे चलेंगे हम सब्सक्राइब के और इस विद्ट को आगे हैं उसको समझने का बात करते हैं सबसे पहले हम sentence के दो पाद होते हैं है कि itapark 52 तो थे हैं समझना जरूरी है एक होता है subject होता है और एक होता है आप प्रेडिकेट माइद फ्रेंड्स गौण से देखे इस वीडियो को इस मतलब संटेंस के दो भाग होते हैं दो पाटों में संटेंस होते हैं एक पाट होता है सब्सक्राइब प्रेडिकेट जैसे हम बोलें यहां पर प्लेज पर के विए सब्सक्राइब II को सब्सक्राइब cette 하루 new कि यह दितने होंगे उपर एलिक्षि को सबस्राइब। सब्सक्राइब और और बहुत सारी वर्ड मतलब एक से अधिक वर्ड भी प्रेडिकेट में हो सकते हैं तो दोस्तों संटेंस के दो पार्ट है सब्सक्राइब और बांकि वाले जितने भी वर्ड और जीतने ही वर्ड आजाएंगे सारे के सारे अप्रेडिकेट में आजाएंगी और मैं आपको बता दू कि जिस वर्ड का पास टेंस पर मता है वही भर्ड कहलाता है तो आपको यह समझ में आ रहा होगा दोस्तों यह वीडियो कैसा लग रहा है जरूर कमेंट करेंगे और आप कमेंट करना भूल जाते हैं इसको जितना ही अधिक देते हैं उतना ही और चाहता है चाहते की इच्छा रखता है अब हम बात करेंगे कि इतने परकार के सब्जेक्ट होते हैं यह समझेंगे देखें सब्जेक्ट और भर्व का एग्रीमेंट अगर्व हो जाए तो उसी को बोते सब्जेक्ट है का भर्व एग्रीमेंट जैसे अगर हम बोले इसको आप गौर से देखें दोस्तों यहां पर यह सब्जेक्ट हो गया और यह आपका भर्व हो गया तो यहां सब्जेक्ट और भर्व का एग्रेमेंट इस सब्जेक्ट का भर्व के साथ ق्या भरके खारा है की सब्जेक्ट भर्व के साथ हो और यह सब्जेक्ट का हो इसके साथ ही हमोलते हैं subject abur agreement दोस्तों तो हम बात करेंगे अकि मे às कि इंफे हैं तो टाइपCStop आफ करेंगे मैं अफ इसे हम स्पेस्वा करेंगे ज़रूर कमेंट करें लाइक करेंगे मेरे प्यारे जोस्तों जादे सज़ल्द इस विडियो को शेयर करेंगेये अब हवाएं ही करेगी रौसनी का फैसला जिस दियें में जान होगा वो दिया रह जाएगा Online डिया रह जाएगा आप मैंने कर दोस्तों और सम्साम इसको समझने की जोरत है कई सारे बच्चे नहीं समझ पाते हैं कि एक एग्रिमेंट होता जिसे बोलते हैं क्या मोलते हैं तो पहला एग्रिमेंट का परकार है वह है आपका फॉर्मल एग्रिमेंट एक होता है नोसनल एग्रिमेंट यह एग्रिमेंट जो होते हैं सब्जेक्ट और भर्म के एग्रिमेंट होते हैं और वो दो तरह के एग्रिमेंट होते हैं दो तरह के मिल होते हैं सब्जेक्ट और भर्म का जैसा देश वैसा जैस नई मालोती में पुर आपको यह सब्जेक्ट को पर सब्जेक को हो सकता है और यह लगाए वह सब्जाष होता है जिसका बुद्ध नगलूप होता है यह यहां पर हम एक संटेंस लिष्टे हैं आप गौर से देखिए दोसको यहां पर एक संटेंस लिखते हैं यहां पर लिखते हैं यहां पर लिखते हैं टू गौर से देखिए लुक अधिस लिखते हैं इसको आपको दिख रहा होगा यह सब्सक्राइब क्या है आपका प्लूरल है कि कहने का मतलब है कि इसका जो फॉर्म है देखने में कैसा लगा है इसका रूप क्या लगा है ठीक है और यहां पर इसका फॉर्म है और इसका मीनिंग अगर वाइस वर्ड का मीनिंग अगर देखें मीनिंग के अधार पर भी यह क्या है प्लूरल है दोस्तों तो ऐसा सब्सक्राइब सब्सक्राइब में ऐसा सब्सक्राइब जो उसके फॉर्म के अधार पर क्या लिए मिनिंग अधार पर और हम बात करें तो यह देख़्ेगा तो यह फॉर्म का अधार पर भी क्या है ? सब्सकेवत highway तो बहुत सब्सकेवत सब्सक्रा सब्सक्राओं 500 यह सब्सक्राओं पर है है और उल्म के अधार पर है अगर अब अब आम जेक्ट और पर217 और फर्म के अधार क्रीव पुस्ती और क्रेंड लग रहा है है और प्रफ के अधार पर पर आपको चले रहा है और यह भारव क्या है ये अधार पर 我是 प्रकार के सब्जेक्ट के अग्रिमेंट को हम मुलते प्रवल के विमेंट जो औरसन के और पर भी जो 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 घर्म और सब्जेक्स जो है क्या हो मेल खाता हो उसको फॉर्मल एलिमेंट कहते हैं फिर से एक बार समझेजे दोस्तों क्योंकि इस संटेंस में तू वाइज वेर इन दा रूम कि संटेंस में आप गौर से देखें कि वाइज जो है वो रूप के अधार भी आपको तेकर देख रहा है कि प्लूरल है और भी इस इसका रूप है यह यह जो है यह मीनिंग के अधार पर भी जो ल है और भाल आपके अधार पर हो या मिनिग के धार पर हो तो वैसे एग्रीमेंट को उस परकार के दियुक्त कहते हैं इधर आप हम मुस्मुनल एग्रीमेंट के बारे में थोरा चर्चा कर लेते हैं हमें लगता है यहां को समझ में आ गया फिर्सेक्वाइस मस्थमें है यहां वाई सब्स देख रहे हैं है जब हम लॉल बनाते हैं तो इता है दो फॉर्म के अणार पर यहीं फुल्डूरल है वॉर्म का मतलू है यहा उसरी होता है यहां पर होता है और भूस का नतुल है दोसको विंदुल हुआ होता है और वेर काम लुह होता है यह क्यों क्या है क्लूरल यह प्लूरल िक है इसी भी है क्लेमेन्ट कि यह संस्क्राइबहन वह भत आ hypothesisола तो कि अगर फॉर्म के अधार पर भी और दोनों का अग्रीमेंट पुरा है तो इस परकार के अग्रीमेंट को हम बोलते हैं स्कूलव को मिवचम के अग्रीमेंट इसको समझने का परियास कूर्ण resilient ऐसको समस्कंजने का प्रयास करते हैं दोस्तों ciąनल कि से लिस्कूलज। अगरीमेंट या इसको समझने का परियास कर देख्याद जैसे यहां पर एक संक्टेंस इत रहें और से देखेगा नन वियर लेट यह एक्जामपल जो है वो नोशनल एडिमेंट का उदारण है दोस्तों दिस इस इस बेस्ट एक्जामपल और नोशनल एडिमेंट तरहाएं यहां पर नन जो है यह नन सब्द देखेगा तोस्तों तो इसका फर्म से ही लग रहा है यह रूप से लग रहा है यह सिंगलर है लेकिन अगर सेंस की बात करेंगे तो यह प्लूरल सेंस दे रहा है बहुत इंपोटन दोस्तों और यह जो है आपका देख सकते हैं यह जो है प्लूरल है form से भी plural है ये और आपका sense से भी क्या है plural है अब देखें यहां पर देख लेजिए कि यहां पर form जो है plural है और sense भी ये plural दे रहा है लेकिन ये जो subject है non ये non इसका form जो है क्या है similar है और ये sense क्या दे रहा है plural प्छोडेया क्ले।ält और प्लूरल से देने गजैम से यहां पर हम प्लूरल घराये हैं प्लूर घरिशप बेढ़ा हैं सन्स मतलए है सिन्स कुछ ऋर है और इसका खॉर्म कुछ और यहां पर देख रहे печलीban इस परकार की agreement को बोलते है अगर देखा झाल रूप देखने में यह लग रहा है मुलोग या पर》 के बहुत सकते हैं सब्सक्राइए जैसे हैं ये डंश law मिजा मुझाल रहा है ये डेखने में लग रहा है प्लूरल ये फॉर्म जो है इसका प्लूरल है दोस्तों अपने दिवां च místy ड़स दाली किन श्तिक रहा है ये इसबिंग से रहा है सिलर रशेंट को एसे लिए यहां तो युप किया गया है is इस परकार के अग्रीमेंट को देखने में लग रहा है आप यहां पर आप लगा देंगे बलकि नहीं आप नहीं लगेगा यहां पर क्योंकि देखने में तो लग रहा है यह प्लूरल इसी परकार के अग्रीमेंट को कहते हैं देखने में लग रहा है पुलूरल लेकिन सिंस दे रहा है उसके साथ जो भर लगा है सिंस के अधार पर यहां पर भर पैसमाल किया जा रहा है जैसा सब्जेक्ट का सिंस होगा उसी डंग के भर का यूज होगा मतलम अगर सब्जेक्ट जो है वो सिंस दे सिंग्लर और दीखने में फॉर्म रहे कुलूरल और सब्जेक्ट सिंग्लर रहे तो इस परकार के अग्रीमेट मुश हैं और सब्जेक्ट को हम एगृमानलगे के तो अप्नी दिमाग से निकालिए क्योंकि आप लोग जो है पॉमेडी करने वाले टीचर को ज्यादा फसंद करते हैं लेकिन जो इंप्रुमेंट देना चाहते हैं आपको बहतर एजुकेशन देना चाहरा है उससे पसंद नहीं करते हैं ना लाइक करते हैं न सबस्क्राइब क कि दिख्ष है कि और स्यूलर वर याद रखिएगा दिमाने में ठूस डाले इस बात को दोस्तो इस विए सब्जेक्ट टेक्स विए सब्जूलर होगा हमेशना जो वर्म होगा मतलब यह बोड सिवूलर है तो इसके साथ आने वाला वर्म जो सुलर होगा यह आप टेलिविजन नहीं देखर रहा वाँगा uti सिम्गलर मोवाइल सिम्गलर है आप अप प्रकासर से मुलर शिलर है इसाल है जाता है यह मार्कर गोज मैं प्रकासर जाते है प्रकासर गोज गोज कि लगा रहा है इसलिए वहां पर गोज लगा रहा है अगर मैं कहूं कि विंडो इस गुड फिर की अच्छी है यह बोड इस गुड एक कि लगा रहा है क्योंकि similar subject प्रवार्व हमेशा बोलते हैं health is wealth स्वास्त ही धन है तो मेरे प्यारे दोस्तों मेरे प्यारे विद्यार्थियों मेरे प्यारे च्छात्रे में च्छात्रावों यह जो health है यह singular subject कि इसलिए यहां पर यह जो इज की स्वार्व किया गया यह वी आपका क्या है जो सब्जेक्ट क्या है इसलिए मैंने लिखा इस सब्जेक्ट टेक्सकिलेर हम प्रियुके से थिक्ञार है और हम एक बी फाय को क्या मुलते हैं जैसा कि आप जानते हैं जब हम नाउन का प्लूरल बनाते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों से प्लूरल बनाते हैं कि अब कि आपते हैं कि आपे नायँ सब्सक्राइब करें लेकिन दूसरे देखेगा जब हम भर्व का प्लूरल बनाते हैं प्लूरल से बनता है बहुत ही अलग बनता है दोस्तों यहां पर प्लूरल लिखे गो यहां पर अगर हम गो लिख दिये यहां पर लिखे यहां पर लिखे यह प्लूरल अवस्ता में रहता है इसका प्लूरल बना जाएंगे तो इस बहुत है वह प्लूरल होता है है मतलब ही और होता है उसका प्लूरल से बना रहा है लेकिं यहां पर भर में हम प्लूरल से बना रहा है मेरे दोस्तों एक और इंपोटेंट जो है नियम है जिसको हम रख लेते हैं यहां पर आई पी है जिसको बोलेंगे आई पी की बोलेंगे मेरे प्लूरल भर एप लूरल भर टिक्स ए प्लूरल सब्जेक्ट यहां यहां पर यह भी कह सकते हैं कि ए प्लूरल सब्जेक्ट टिक्स ए प्लूरल हर बात बरादर है अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो भर भी प्लूरल होगा यहां प्लूरल होगा तो सब्जेक्ट भी प्लूरल होगा जैसे हम बोल देंगे दे प्ले तो यहां पर दे क्या है मेरे प्यारे दोस्तों अपकॉस प्लूरल है इसलिए प्ले प्लूरल आया है सबस् सेच्ट और अधिक बताने वाला सब्स लिला टो एक लोग खेलता है यह हाँ की लोग खेलते हैं यहां उत्लीकश मेलागु यहां इक मेरे प्रेट हो अगर कभी भी अगर सुरू में अंत में की सारा चीक्त की सुट होगा मतलब similar subject takes similar verb, similar object and whatever, whatever comes in that sentence, all will be similar, therefore similar subject takes similar verb and plural subject takes plural verb and we can be able to say that subject similar है तो verb similar होगा, object पहीं सुला, object similar है तो verb similar होगा और subject भी similar होगा, तो यह पहला वीडियो है दोस्तों, कैसा लगा इस वीडियो पर ज़रूब कमेंट करेंगे आप हम बहुत ज़्यादा बिश्वास और आसा करते हैं कि आप कमेंट करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे और सेयर भी करेंगे, मैं फिर से परियास करूंगा, तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातर हम ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करीजिए, फिर मिलते अगले एपिसोड में, subject verb element के बारे में तब तक के लिए जैहिंद लिए पन्देमा